नमस्कार, आप सभी का vdtv bharat में स्वागत है। jammu kashmir में बीते महीने से आतंकियों का सफाया करने के लिए सुरक्षा बलों के द्वारा ऑपरेशन ऑल आउट चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में बुधवार को जम्मू शहर के बाहरी इलाके sidhra में आतंकियों और सुरक्षा बल में मुठभेड़ हुई, जिसमें सेना ने चार आतंकियों को मार गिराया है। आतंकियों के साथ इस एनकाउंटर को लेकर जानकारी सामने आ गई है कि मारे गए आतंकी कश्मीर में किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने की तैयारी में थे। एनकाउंटर के दौरान जिस ट्रक में आतंकी आए थे उसमें भारी मात्रा में गोला बारूद और हथियार बरामद हुए थे। कुछ ही दिनों में नए साल के जश्न और फिर छब्बीस जनवरी को लेकर सेना अलर्ट मोड पर है। इस दौरान किसी भी तरह की आतंकी घटना घटित ना हो, इसके लिए चप्पे चप्पे पर सेना के जाबाज सिपाही मुस्तैद हैं और ऑपरेशन ऑल आउट के तहत आतंकियों को ढूंढ ढूंढ कर मौत के घाट उतारा जा रहा है। सेना और आतंकियों के बीच बुधवार को हुए एनकाउंटर को लेकर ए डी जी पी जम्मू मुकेश सिंह ने बताया कि इलाके में कुछ आतंकियों के छिपे होने की खबर थी, जिसके बाद चार आतंकियों को मार गिराया। उन्होंने बताया कि जब गोलीबारी हुई उस दौरान आतंकवादी एक ट्रक में थे। दोनों ओर से गोलीबारी सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट पर पूरी तरह से रुक गई, जिसके बाद मारे गए आतंकवादी का शव बरामद कर लिए गए। उन्होंने कहा कि आमतौर पर ट्रक की मूवमेंट बारह बजे रात के बाद होती है, लेकिन जब इस ट्रक को सुबह देखा गया तो शक हुआ और ट्रक को रोककर ड्राइवर को नीचे बुलाया गया। ड्राइवर ट्रक से उतर तो गया, लेकिन उसने टॉयलेट जाने की बात कही। तभी ड्राइवर टॉयलेट जाने के बहाने भाग निकला, लेकिन ट्रक की चेकिंग के दौरान फायरिंग होने लगी तो सुरक्षा बलों ने इसका जवाब दिया और चारों आतंकी मारे गए। ताज़ा अपडेट के लिए vdtv bharat से जुड़े रहें। नमस्कार।